तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जानने वाले हैं audio visual communication के बारे में। Audio visual communication क्या होता है? जैसा कि इसके आपको नाम से यहाँ पर ही पता चल रहा है, ऑडियो विजुअल मतलब ऑडियो मतलब क्या होता है, जो हमारी आवाज़ से रिलेटेड होता है, और साथ ही साथ में विजुअल का मतलब क्या होता है, जो आप देखते हैं, ठीक है। Audio visual communication का ऐसा ही मतलब होता है कि आप किसी चीज़ को देख भी सकें और सुन भी सकें और उसी से रिलेटेड आपका कम्युनिकेशन। जैसे कि एकदम परफेक्ट और एकदम लेटेस्ट आपको एग्जांपल लेना हो तो जैसे कि अगर आप यूट्यूब से इसी तरीके से मेरी वीडियो देख करके पढ़ रहे हैं तो ये क्या है, audio visual communication है, ठीक है। अगर आप इसको देखेंगे नहीं तब भी आपको नहीं समझ में आएगा जो भी चीज़ यहाँ पर टेक्सटेड एरिया है। और साथ ही साथ में अगर आप मुझे सुनेंगे नहीं, वॉल्यूम अपना धीमा कर लेंगे तो भी आपको ये चीज़ समझ में नहीं आएगा। तो ये हमारा क्या हो रहा है आपस का audio visual communication, मतलब हम दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं, हम अपनी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचा रहे हैं, आपकी जो भी आप उस चीज़ को समझ रहे हैं, ठीक है, और फीडबैक भी मुझे दे सकते हैं कमेंट के थ्रू। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, कम्युनिकेशन के ही अंतर्गत तो आती हैं, मतलब आप देख सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं, ठीक है। तो यही देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि ऑडियो विजुअल, यहाँ देखिए लिखा है कि audio visual communication is a combination, मतलब क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है किस किस का, एक तो साउंड का होता है और साथ ही साथ में साइट का होता है, मतलब आपको सुनाई भी पड़ना चाहिए और साथ ही साथ में दिखाई भी पड़ना चाहिए, ठीक है, साइट का मतलब यही। तो उसके बाद में फिर आगे देखिए क्या लिखा है कि it makes use of both words and pictures. इसका क्या मतलब होता है, बोथ वर्ड्स मतलब कि आप वर्ड्स भी देख रहे हैं और साथ ही साथ में पिक्चर्स भी देख रहे हैं। जैसे कि आपको पता है बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपको पता है टेलीविज़न भी एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर, बहुत ही ज़्यादा फेमस इसका एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। टेलीविज़न में आप देखते भी हैं, साथ ही साथ सुनते भी हैं, तब जाके आपका भरपूर जो भी है इंटरटेनमेंट हो पाता है, ठीक है। यानी कि आपको जो भी है इन्फॉर्मेशन उसके थ्रू मिलती है, ठीक है। यहाँ पर जो भी आपकी सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपको पता है कि जो भी टीवी में न्यूज़ वगैरह, जो भी न्यूज़ एंकर्स होते हैं, ठीक है, वो किस तरीके से अपनी न्यूज़ को दिखाते हैं, ये सारी चीज़ें हम किसके आपके टेलीविज़न के थ्रू आप देखते हैं, है ना। तो ये सारे हमारे क्या होते हैं, ये वीडियो टैप्स हो गए, जो भी आप यूट्यूब वगैरह में वीडियोज़ के टेलीकास्ट एंड फिल्म्स, ये सारी जो भी चीज़ें होती हैं, फिल्म्स वगैरह देखना, ठीक है, आप देखते भी हैं और सुनते भी हैं, ठीक है। तो इसी सारी क्या है, इसी की किसके एग्जाम्पल हैं, audio visual communication के ही एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो I hope कि आपको ये तो चीज़ समझ में आ ही गया होगा, नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि audio visual communication मतलब ये सारी किस चीज़ के एग्जाम्पल हैं कि वीडियो टैप्स हो गया, टेलीकास्ट हो गया, फिल्म्स हो गए, सारे एग्जाम्पल हैं वीडियो और सॉरी audio visual communication के, ठीक है। अब देखिए आगे क्या लिखा है कि it is a modern means of communication. ये एक तरीके का मॉडर्न मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है। हम लोग आराम से देख करके, जैसे कि वीडियो कॉलिंग हो गई, ठीक है, हम पहले हम लोग केवल सुनते थे, आ, एकदम रेडियो के तरीके एक दूसरे को केवल सुन सकते थे। अब हम लोग क्या वीडियो कॉलिंग के जरिए आपस में एक दूसरे को देख भी सकते हैं और साथ ही साथ में कॉल वगैरह भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में फिर यहाँ पर देखिए कि it has become Very popular in its popular and effectiveness ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है audio visual communication ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और इफेक्टिवनेस इसका एक अलग ही इफेक्टिव मतलब इसका एक अलग ही इफेक्टिवनेस आता है, ठीक है, इसका एक अलग ही मज़ा है, ठीक है audio visual communication का। अगर आप केवल किसी चीज़ को देखेंगे तो भी आपको हो सकता है वो चीज़ें ज़्यादा बेटर तरीके से ना समझ में आए, और अगर केवल सुनेंगे तो भी आपको वो चीज़ें कम उतना अच्छा नहीं लगेगा। शायद इसी वजह से रेडियो जो है, रेडियो का जो भी अभी जैसे कि आपको पता है कि पुराने टाइम में जो भी रेडियोज़ वगैरह होते थे, उनका उनका जो चार्म है अब वो धीरे धीरे डिके हो रहा है, मतलब कम होता चला जा रहा है, ठीक है। और उसकी जगह पर हम लोग टीवीज़ वगैरह देखना पसंद करते हैं, वीडियोज़ अपने स्मार्टफोन्स में वीडियोज़ वगैरह देखना पसंद करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि कुछ यहाँ पर चीज़ें बताई कि some of the merits of the audio visual communication are as follow. कुछ यहाँ पर मेरिट्स बताई गई हैं, ठीक है, audio visual communication की, जो कि नीचे लिखी हुई हैं। एक तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या है कि वन नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है कि पावरफुल मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन, बहुत ही अच्छी अच्छा पावर है, पावरफुल मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन, मतलब कि आप अपनी बात को बहुत ही अच्छी तरीके से पावरफुल वे में रख सकते हैं, बता सकते हैं, समझा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट क्या है कि combination of sight and sound, मतलब कि इसमें तो साइट देख देख करके भी आपको और सुन सुन भी सकते हैं आप, ठीक है। वही है कि आपको आपको दिखाई भी पड़ेगा और सुनाई भी पड़ेगा, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से हर चीज़ आराम से समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब जो थर्ड है, थर्ड पॉइंट भी आप देख ही पा रहे हैं कि suitable for mass publicity. Mass publicity का क्या मतलब होता है, मास कम्युनिकेशन का मतलब मैंने आप लोगों को बताया था कि जो जनसंचार, जैसे कि मैंने आप लोगों को बहुत ही इसका हर एक वीडियो में एग्जाम्पल दिया हुआ है कि जैसे कि किसी भी कोई सा भी एक लीडर है, जैसे आपको पता है कि नरेंद्र मोदी जी हैं, उनके साथ में कोई सी भी एक घटना हो गई या फिर कभी किसी का डेथ हो गई, जैसे सुशांत राजपूत जी की डेथ हो गई, ठीक है, उनका उन्होंने सुसाइड कर लिया, तो ये किस तरीके से आया, सब लोगों को किस तरीके से पता चला, तुरंत इधर कुछ हुआ नहीं कि और तुरंत उधर सभी लोगों को पता चलने लगा, ठीक है। तो ये क्या है, एक मास कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। मास पब्लिसिटी का क्या मतलब होता है कि सभी लोग उसको तुरंत जान जाएं कि क्या चीज़ हुई है, क्या चीज़ नहीं हुई है, ठीक है। पूरा जनसंचार मतलब कि आम आदमी जो है वो भी उस चीज़ से रिलेटेड रहे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, कम्युनिकेशन में ही तो आती हैं, ठीक है। So suitable for mass publicity, mass propaganda, मतलब कि जो भी प्रचार प्रसार होता है, जो भी कोई लीडर कर रहा, भाजपा की पार्टी कर रही, कांग्रेस की पार्टी कर रही, जो भी अपना प्रचार प्रसार कर रही है, चाहे वो न्यूज़पेपर के माध्यम से, चाहे वो आपका टेलीविज़न के माध्यम से, जो भी प्रचार प्रसार, प्रोपेगेंडा का क्या मतलब होता है, प्रचार प्रसार करना, ठीक है। एंड अ मास एजुकेशन, और साथ में जो भी एजुकेशन है, आपको पता है मास एजुकेशन, जैसे बुक्स वगैरह हो गए, आपको टेलीविज़न वीडियो के जरिए कई सारे आप एजुकेशन ही तो प्राप्त करते हो, तो ये एक तरीके की क्या है, मास कम्युनिकेशन ही से ही रिलेटेड है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, suitable for mass publicity, mass propaganda and mass education. इससे आप अपनी पब्लिसिटी भी बढ़ा सकते हैं, साथ ही साथ में अपना प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं और लोगों को एजुकेशन भी दे सकते हैं, इंटरटेनमेंट वगैरह भी कर सकते हैं, ठीक है। तो audio visual communication के ये कुछ मेरिट्स हैं यहाँ पर, आई होप कि आपको समझ में आ गए होंगे। उसके बाद में फिर यहाँ पर देखिए लास्ट लिखा गया हुआ है कि television and cinema are the two significant example of audio visual communication. यहाँ पर दो चीज़ें बताई गई हैं, टेलीविज़न और सिनेमा बहुत ही ज़्यादा लेटेस्ट और साथ ही साथ में बहुत ही महत्वपूर्ण, सिग्निफिकेंट का क्या मतलब होता है, महत्वपूर्ण एग्जाम्पल्स हैं audio visual communication के, जिसके ऊपर हम लोग ऑलरेडी ही डिस्कस कर चुके हैं पिछले की पिछले कई एक वीडियोज़ में, ठीक है। तो हम लोग अभी पूरी हिस्ट्री जान चुके हैं टेलीविज़न की, सिनेमा की, ये सब हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ही आता है, ठीक है। तो इन सारे टॉपिक्स के ऊपर हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है आप लोगों को, चाहें तो आप जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको, आपके लिए ये जो वीडियो है आज का हेल्पफुल रहा होगा, इससे आपको कुछ तो नॉलेज मिली होगी, ठीक है। और आप इसको आराम से लिख भी सकते हैं अगर आपके सिलेबस वगैरह से रिलेटेड हो, पेपर वगैरह में आना हो तो आप इसको आराम से, जिस तरीके से लैंग्वेज है, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने पेपर्स वगैरह को एग्जामिनेशंस वगैरह देने के लिए, ठीक है। सो कोई सी भी प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके पूछिएगा, मैं उसका पूरा रिप्लाई करूँगा, ठीक है। सो वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और भी कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, कम्युनिकेशन से ही रिलेटेड, मीडिया कम्युनिकेशन से रिलेटेड। सो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching this video, thank you once again.